पंजाब दे मुखमंतरी पगवंतमान ने दित्ता अपना पहला ब्यान ता नुदास दिये कि अमरितपाल सिंग दे खिलाफ एक्शन दे मुखमंतरी पगवंतमान दा पहला ब्यान आ चुकिया है आउसोन देहा मुखमंतरी पगवांतमान वन्नों दित्ता गया पहला बयान जया आजादी के बाद हरे इंकलाब के रूप में, ग्रीन रेवल्वूशन के रूप में अनक के मामले में अनाज के मामले में धेर को अतन निर्भर करने का एक टास्क हो पजाब ने हमेशन लीड किया है और पंजाब के लोग हसने, खेलने के लिए, खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे, पंजाब के लोगों की अमन शांती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले तो पंजाबी किसी भी हालक में ये बरदाश्ट नहीं करते हैं इतिहास गवा है जिसने भी पंजाब के शोशल भाहिचार सांज को जिसने भी पंजाब की अमन शांती को तोड़ने की रत्ती भरवी कोशिश की तो पंजाबीयों ने उसका मूँ तोरमा जवाब दिया आज मैं आपके सामने बैठा हूँ पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे नफर्त वरी स्पीच दे रहे थे कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं और उनको सक्स सक्स अजादी जाएगी क्योंकि आमादवी पार्टी एक कट्टर देशबक्त और इमानदार पार्टी है पंजाब का अमन चेहन और देश की तरक्की हमारी प्रात्मिकता है और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयो उसको हम बक्षेंगे नहीं क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हम बहुत बड़ी जम्मेदारी दी है दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए हम ये करेंगे हम ये गैर करोने काम करेंगे आप हमारा सादी जी बहुत असान है मुझे बहुत लोगों के फोन आए, बहुत पेरेंट्स के फोन आए, माता पिता के फोन आए कि जी आपने बहुत अच्छा किया, पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए इस मामले में हम अपका साथ देंगे, क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में न पढ़ जाएं, जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की, स्कूल ओफ एमिनेंस की, बच्चों को तरक्की और रोजगार दलवाने की बाते कर देए तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैप्टॉप और कंप्यूटर हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गैर समाजिक हत्यार नहीं तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस सप्रेशन के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई पत्थर जा कंकर चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी होसला बड़ा है कि लोग जो हैं वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो हैं नफरत की राजनिती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं हम सुकूलों की बात करते हैं, अस्पतालों की बात करते हैं, बिजली की बात करते हैं, इंफ्राचर्चर की बाते करते हैं और अर्विन केजरिवाल जी की गवाई में आमादी पार्टी जो है यह मैं बात कलियर कर देना चाहता हूं देशवासियों को, 130 क्रोड देशवासियों को, कि अर्वन केजरिवाल जी की गवाई में हमारी पार्टी 100% सेकुलर पार्टी है हम लोग किसी धर्म के नाम पर जाती के नाम पर जान अफरत के नाम पर कभी भी राजिनिती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में, बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे वो भी गलत है, मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सपना भी लेना पंजाब में, पंजाब की शांती को तोड़ने का यह आपकी गलत फ़िमी होगी है मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहतेख पंजापियों को भी आ発वाशन दिलवाता हूं कि मेरा कोन का कत्रा कत्रा मेरे ०िल की गदाड करंध मेरी एक एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है आज़र है पंजाब के लिए मेरे कूं के एक कत्रा और पंजाब जो है वो नंबर वन सूबा था और नंबर वन सूबा बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की जादी को कैम रखने के लिए सराधों पर अपना सीना तान के खड़े हैं। इस बात का हमें गरग है। तो पंजाब की शांती को, पंजाब के पीस को, पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा, अगर कोई बेगारनी की सोचेगा भी तो सक्त से सक्त कारवाई होगी, यह हमारा वादा है और इसलिए आपने हमें जुम्मेदारी दिया है, उस जुम्मेदारी के अधार पर ह मैं कह रहा हूं कि पंजाब के लोग बिलकुल निश्चंत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमानी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत तो उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी वज़र्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए जो है मौके पंजाब में पैदा होंगे और पंजाब नंबर वन सुबा बनेगा और देश हमारा अगर पंजाब नंबर वन सुबा बनेगा तो देश पूरी दुनिया में नंबर वन देश बनेगा